क्या 60 दिनों में पॉसिबल है क्या कि हम 320 एटलीस्ट मार्क्स को गेन कर पाएँ? आपके मन में ये सवाल उत्पन्न हो रहे होंगे, तो इसका जवाब है यस। 60 दिनों में बिल्कुल आराम से 320 से भी ज़्यादा अंक हासिल किए जा सकते हैं। अब कुछ इंपॉर्टेंट स्ट्रैटेजी आपको अपनानी पड़ेगी, कुछ इंपॉर्टेंट और यूनिक तरीका अपनाना पड़ेगा जिससे आप बेहतर तरीके से अभी से अगर 60 दिन प्रॉपरली अगर लग जाएंगे तो 320 बहुत आसानी से स्कोर कर सकते हैं। पहला आपको ये कुछ डाटा शेयर कर रहा हूं कि लास्ट तीन साल से लास्ट तीन साल से ये देखा जा गया है कि एनसीईआरटी से करीब 98 टू 99% क्वेश्चन पूछे गए हैं। हाँ, एक दो परसेंट नहीं है क्योंकि एक दो क्वेश्चन बाहर से भी आते हैं, बट मेरा दावा है कि अगर आप एनसीईआरटी को बेहतर तरीके से पढ़ लेते हो तो आपका स्कोर एक बेहतर हो सकता है। अब ये बात उन 16 लाख स्टूडेंट को पता है जो आपके साथ NEET के एग्जाम को देने जा रहे हैं, बट एनसीईआरटी को बेहतर कैसे पढ़ा जाए ये एक अपने आप में चैलेंज है। तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सीरीज में लेके आ रहा हूं जहां पे लाइन बाय लाइन, जो एनसीईआरटी का लाइन बाय लाइन है, हर एक पेज बाय पेज है, उससे क्वेश्चंस एक्सट्रैक्ट किए गए हैं और पूरा का पूरा जो क्वेश्चन है वो बिल्कुल एनसीईआरटी पे आधारित रहेगा और ये अवेलेबल रहेगा यूट्यूब के ऊपर। And this is a guess the word series. आपको प्रॉपर गेस करना है कि उस लाइन के बाद ऐसा क्या यूनिक वर्ड आना चाहिए, वो आपको कमेंट सेक्शन में लिखना है। अगर आपको यूनिक वर्ड अगर आप बता पाएंगे तो आपको चार ऑप्शन जो आपके एग्जाम में आते हैं उनको भी पढ़ने की जरूरत नहीं होगी, क्योंकि आपको ऑलरेडी उस चार ऑप्शन में एक वर्ड जो आंसर है वो पहले से आपको आता होगा। इससे क्या होगा कि आपका समय बचेगा। मेरा टारगेट ये है कि आपको उस 90 क्वेश्चन जो बायो के होते हैं वो 45 मिनट्स में करने हैं, और ये भी स्पीड और एक्यूरेसी के साथ, ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा समय अपने फिजिक्स और केमिस्ट्री को दे पाएं और फिजिक्स और केमिस्ट्री में बेहतर स्कोर कर पाएं। तो ये जो गेस द वर्ड सीरीज है हर एक ट्यूसडे और थर्सडे को 11 बजे यूट्यूब पे इसी चैनल पे लाइव रहेगा और आप लाइव में कमेंट करके मेरे साथ आंसर बता सकते हैं। और ये जो गेस द वर्ड सीरीज है पूरे अनअकैडमी के प्लस के ऊपर बहुत पॉपुलर है और मैं यहाँ पे ह्यूमन फिजियोलॉजी पढ़ाने वाला हूँ। ह्यूमन फिजियोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट है और आपको जब गेस द वर्ड सीरीज करेंगे तो आपको रियलाइज होगा कि कितना इंपॉर्टेंट है। आइए कुछ झलक दिखाता हूं आपको गेस द वर्ड सीरीज का। जैसे क्वेश्चन आता है कि द कन्वर्जन ऑफ, देखिए पहला क्वेश्चन देखिए, the conversion of complex food to the simple is क्या कहते हैं, डाइजेशन इंक्लूड दिस मेथड, ये पेज नंबर 329 पे मिलेगा। ऐसे ही three two five sorry two five eight पे ऐसे टाइप के क्वेश्चन है। फिर टू फाइव एट पे डेंटल फार्मूला क्या है, हार्ड च्यूइंग क्या है, मतलब हर एक लाइन से क्वेश्चन बनाया गया है और बहुत मज़ेदार सीरीज़ है। तो ट्यूसडे यानी पाँच तारीख, थर्सडे यानी पाँच तारीख से हम स्टार्ट करने वाले हैं। आप सब जरूर आइएगा और बेहतर करिएगा।